नमस्कार सभी को, मैं Sudha Goswami एक बार पुनः अभिनंदन करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का। संचारी रोग अभियान अक्टूबर माह 2023 प्राथमिक विद्यालयों में कौन से गतिविधियों का संचालन करना है और किस तरह उसका रजिस्टर मेंटेन करना है, इससे संबंधित हमने पहले भी एक वीडियो आप सबसे साझा किया है। तीन अक्टूबर से संचारी रोग, विशेष संचारी रोग दस्तक अभियान पुनः शुरू हुआ है। तो उसी का आगे का कार्य आज के वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तीन तारीख का कार्य, चार तारीख का कार्य और पाँच तारीख का कार्य हमने आपसे साझा किया था। पाँच अक्टूबर तक का कार्य आज के वीडियो में हम छः तारीख से देखेंगे कि हमें कौन-कौन से कार्य संचारी रोग अभियान के अंतर्गत कराना है। तो सबसे पहले चलते हैं छः दस दो हज़ार तेईस दिन शुक्रवार। इसमें हमें कराना है कक्षा चार व पाँच में विज्ञान और गृह विज्ञान पर आधारित चर्चा। संचारी रोग अभियान के अंतर्गत दिनांक छः दस दो हज़ार तेईस को कक्षा चार पाँच में गृह विज्ञान व विज्ञान, मुख्यतः हमारा विज्ञान ही है, के पाठों के आधार पर संचारी रोग, साफ सफाई, मक जो हमारा हमारे परिवेश में दिया हुआ है और मक्खी, मच्छर, खटमल, पिस्सू से फैलने वाले रोग, खुले भोज्य पदार्थों से होने वाले रोग और साफ सफाई न रखने पे जो बीमारियाँ हमें होती हैं उस पर बच्चों से चर्चा की गई और उन पाठों के बारे में उनको बताया गया। अब आते हैं सात तारीख को, सात दस दो हज़ार तेईस दिन शनिवार। इसमें हमें करना था शिक्षक अभिभावक ग्रुप में ऑनलाइन चर्चा। तो ग्रामीण परिवेश के हमारे अभिभावक हैं, ऑनलाइन चर्चा परिचर्चा हमेशा संभव नहीं होती है। हमें एक किसी ग्रुप के माध्यम से बहुत ही सुंदर पीडीएफ के रूप में एक संचारी रोग अभियान से संबंधित एक पीडीएफ प्राप्त हुआ था, जिसमें संचारी रोगों से संबंधित बहुत सी जानकारी, उसके कारण और बचाव के उपाय चित्रों के माध्यम से और छोटी-छोटी स्पष्ट लाइनों के माध्यम से उसमें लिखा हुआ था। तो हमने जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है अभिभावक और शिक्षक का, तो संचारी रोग अभियान के अंतर्गत सात दस दो हज़ार तेईस को शिक्षक अभिभावक निर्मित व्हाट्सएप ग्रुप में संचारी रोगों से संबंधित एक पीडीएफ शेयर किया गया, जिसमें विस्तारपूर्वक संचारी रोगों के बारे में बताया गया है और मुख्यतः कोई भी उसको देखेगा तो उसको सरलता से समझ में आ जाएगा।
अब आते हैं दस तारीख की ओर। नौ सॉरी, नौ तारीख को नौ दस दो हज़ार तेईस दिन सोमवार, आठ तारीख को रविवार था तो अवकाश था। विद्यालय परिसर में साफ सफाई व व्यक्तिगत स्वच्छता, स्वास्थ्य के बारे में अवगत कराना। संचारी रोग अभियान के अंतर्गत दिनांक नौ दस दो हज़ार तेईस दिन सोमवार को बच्चों के साथ मिलकर विद्यालय प्रांगण में और कक्षा कक्ष की साफ सफाई की गई, हम सबने मिलके किया। उसके बाद प्रार्थना सभा में बच्चों को व्यक्तिगत साफ सफाई व स्वास्थ्य के विषय में विस्तार से बताया गया। साफ सफाई से संबंधित गतिविधि कितने अच्छे लगते हैं कराई गई। गतिविधियों के बहुत से वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं। और जो गतिविधि कराई गई वो कुछ इस तरह थी। कितने अच्छे लगते हैं, कितने गंदे लगते हैं, कितने गंदे लगते हैं, ये बिखरा हुआ कूड़ा, ये बिखरा हुआ कूड़ा, इनको उठाओ डस्टबिन में डालो। कितना अच्छा लगता है भाई, कितना अच्छा लगता है। कितने गंदे लगते हैं, कितने गंदे लगते हैं, ये मैले कुचैले कपड़े, इनको धो धूप में सुखाओ। कितने अच्छे लगते हैं भाई, कितने अच्छे लगते हैं। कितने गंदे लगते हैं बड़े हुए नाखून, ये गंदे गंदे नाखून, इनको काटो मैल निकालो। कितने अच्छे लगते हैं, कितने अच्छे लगते हैं। कितने गंदे लगते हैं बड़े हुए बाल, ये बिखरे हुए बाल, इनको कटाओ धो और बनाओ। कितने अच्छे लगते हैं, कितने अच्छे लगते हैं। तो ये पूरा नौ तारीख का कार्य है, छः से लेकर के नौ तारीख तक का। आगे के सभी कार्य हम आपसे साझा करते रहेंगे। और अभी थोड़ी व्यस्तता होने के कारण भाषा उत्सव का जो हमें करना है उस पर थोड़ा सा कार्य हो नहीं पा रहा है। जैसे उस पर कार्य हम करेंगे वो भी आपसे साझा करेंगे।
तो चलिए आप सब अपना बहुत ध्यान रखिए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। मिलते हैं एक और बहुत ही बेहतरीन कार्य के साथ। धन्यवाद।